आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे तुलसी जी के पौधे के ऊपर कि तुलसी के सूखते हुए पौधे को कैसे बचाएँ। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। सामने जो तुलसी जी का पौधा आप देख रहे हैं दोस्तों, मेरे पास ऐसी कई कमेंट आई कि सर हमारा पौधा सूख रहा है, पौधा ग्रोथ नहीं कर रहा है। तो इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे fertilizer बताऊंगा जिनसे आप अपनी तुलसी को फिर से हरी भरी घनी कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, तुलसी जी दो प्रकार की पाई जाती है, रामा और श्यामा तुलसी। तो दोस्तों देखिए, ये जो तुलसी का पौधा आप देख रहे हैं, ये मैंने एक छोटे से मिट्टी वाले गमले में तुलसी जी का पौधा लगाया हुआ है। आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ है जो कि काफ़ी अच्छे से चल रही है। अगर आपने तुलसी जी का पौधा लगाया हुआ है, पौधा आपका सूखने लगा है और आप इस समस्या से बहुत परेशान हैं, तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं दो ऐसे fertilizer जिनसे आपकी तुलसी की ग्रोथ बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अगर आपके यहाँ पे बारिश हो चुकी है तो आप तुलसी को बाहर रखें। अगर बारिश आपके यहाँ पे नहीं हुई है तो आप तुलसी जी के पौधे को छाया में रखें और पानी की नमी रखें। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जो तुलसी जी का पौधा है इसकी मैंने पहले पिंचिंग की हुई थी। पिंचिंग करने का ये फ़ायदा है, जब हम अपने पौधे की पिंचिंग कर देते हैं तो पौधा बहुत तेज़ी से बढ़ता है। अगर हम पौधे की पिंचिंग ना करें तो पौधा बढ़ेगा नहीं, क्योंकि वो सभी एनर्जी को सीड पॉट बनने में ही लगा देगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस पौधे की एक बार गुड़ाई करेंगे। ये मिट्टी वाला छोटा गमला है तो हमें इसकी नॉर्मल गुड़ाई करनी है, ज़्यादा इसकी हम गहरी गुड़ाई नहीं करेंगे। और ये हमने एक छोटा सा टूल लिया हुआ है, इस टूल की मदद से हम इस तुलसी जी के पौधे की गुड़ाई कर देते हैं। और उसके बाद में हम आपको बताते हैं इसके लिए जो हम दो fertilizer लेकर आए हैं उसके बारे में। तो देखिए, हमने इस पौधे की गुड़ाई करके अब पौधा तैयार कर दिया है। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने अपने हाथ में यहाँ पे एक ग्राम डीएपी ली हुई है। आपको एक ग्राम डीएपी लेनी है और डीएपी लेने के बाद में आपको करना क्या है कि आपको थोड़ा सा पानी लेना है। एक ग्राम डीएपी लेकर के थोड़ा सा आप पानी लें, उस पानी में आप डीएपी डाल दें और उसे घोल करके तुलसी जी के पौधे में यूज करें। तो चलिए दोस्तों, ये पानी में मैंने डाल दिया है और इसे मैं अच्छी तरीके से घोले लेता हूँ।
देखिए, ये मैंने पूरी तरह से अब घोल दी है। घोल देने के बाद में दोस्तों मैं आपको बता दूं अब दूसरे fertilizer के बारे में। ये जो आप मेरे हाथ में दोस्तों देख रहे हैं, ये मैंने वर्मी कंपोस्ट लिया हुआ है। आप वर्मी कंपोस्ट एक तुलसी जी के पौधे के लिए एक मुट्ठी लें और एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट को आप तुलसी जी के पौधे में डाल दें गुड़ाई करके। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट ना हो तो आप इसमें कंपोस्ट या गोबर की खाद आप आसानी से इसमें यूज कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने ये अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर दिया है। मिक्स कर देने के बाद में इसे मैं हल्के हाथ से इसे दबा देता हूँ और उसके बाद में जो हमने fertilizer बनाया है डीएपी से, उसको हम इसमें डाल देंगे। तो चलिए अब इसको भी हम डाले देते हैं। इस fertilizer से तुलसी जी का पौधा बहुत तेज़ी से बढ़ता है, पौधा बहुत ज़्यादा घना हो जाता है और रहता है बिल्कुल हरा भरा। तो चलिए इसको हम अब डाल देंगे। आप इस fertilizer को दोस्तों हर दस दिन बाद अपनी तुलसी जी के पौधे में आप यूज कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है वो आपको अवश्य पसंद आई होगी। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करें, वीडियो को एक बार लाइक एक बार ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों मैं आपसे अगली वीडियो में फिर मिलूंगा। Thank you.